हेलो, एक और टॉपिक है जो engineering physics में कुछ बच्चों के syllabus में है, AKTU के तो नहीं है लेकिन कुछ और अदर यूनिवर्सिटी के बच्चों के syllabus में है, that is the crystal physics या मटेरियल साइंस। देखिए मटेरियल क्या होते हैं, a substance that constituent an object. कोई भी ऑब्जेक्ट जिन पदार्थों से मिलके हम बना, बना होता है उसको हम मटेरियल कहते हैं। तो नॉर्मली क्या होता है कि हम लोग जब, जब मटेरियल स्टडी करते हैं मटेरियल साइंस की, तो हम उसमें टाइप ऑफ मटेरियल की बात करते हैं और उनकी जुड़ी हुई थ्योरी की बात करते हैं, साथ ही साथ उसमें क्या एप्लीकेशन है उसकी बात करते हैं। तो अगर हम मटेरियल्स में बात करें तो ख़ास तौर पे हमारे लिए जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे syllabus के हिसाब से अभी, वो है सॉलिड मटेरियल्स। सॉलिड मटेरियल्स क्या होते हैं? तो सॉलिड मटेरियल्स जो होते हैं वो एक क्लोजली पैक्ड स्ट्रक्चर होता है, यानी कि इसमें एटम जो होते हैं जिनसे मिलके ये सॉलिड बना होता है वो बहुत ही पास पास होते हैं, उनकी पैकिंग बड़ी अच्छी होती है, जिसकी वजह से जो उसके अंदर एटम होते हैं या मॉलिक्यूल जो होते हैं उनका मूवमेंट बहुत कम होता है, उनमें हलचलें बहुत ज़्यादा नहीं होती हैं, या कह लीजिए उनकी काइनेटिक एनर्जी जो होती है वो कम होती है। तो जो अरेंजमेंट होते हैं एटम को सॉलिड में, उनको अगर हम उनके अरेंजमेंट के प्रकार को देखें तो दो तरीक़ों से हम बांट सकते हैं मटेरियल के अरेंजमेंट के हिसाब से सॉलिड को। एक तो रेगुलर, मतलब जिसमें एटमों का अरेंजमेंट काफ़ी सिस्टमेटिक तरीके से रखा हुआ है, एटम जो है से बिल्कुल सलीके से सजे हुए हैं, आपको ऐसा लगेगा कि सारे एटम किसी, अ, डिसिप्लिन के तहत यहाँ पर एक के ऊपर नीचे दाएं बाएं सब अरेंज है। दूसरा होता है तरीका इरेगुलर, जिसको हम अमॉर्फस कहते हैं, जैसे ग्लास इसका एक एग्जाम्पल है। तो हम पहले पढ़ते हैं जो रेगुलर यानी क्रिस्टल्स के बारे में। क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या होते हैं? और solid materials where atom, molecule या आयन, मतलब कोई भी सॉलिड आपका हो सकता है एटमों से मिलके बना हो, मॉलिक्यूलों से बना हो, आयन से बना हो, अगर अरेंज है in a very regular order manner then उनको हम क्रिस्टलाइन सॉलिड कहते हैं। This ordering of constituent object is extended in all direction. कहने का मतलब ये है, जैसे आप देखें यहाँ पर ये ब-, जितने सर्किल दिख रहे हैं ये सब एटम हैं, तो ये एटम आप देख रहे हो दाएं बाएं अरेंज है, और ये अरेंजमेंट जहाँ तक क्रिस्टल है वहाँ तक होगा। ऐसा नहीं कि 10 मिलीमीटर 5 मिलीमीटर के रीजन में ये अरेंजमेंट है उसके बाद नहीं है, मतलब जहाँ तक एक्सटेंशन है। अब जहाँ तक का मतलब है जितना लंबा चौड़ा हमारा क्रिस्टल होगा वहाँ तक की उसकी उतनी विस्तार तक आपको ये अरेंजमेंट दिखाई पड़ेगा, ठीक है। So the ordering is called wrong long range ordering. इस तरह की ऑर्डरिंग, इस तरह के, अ, सिस्टमेटिक जो तरीका है, सलीके सजे होने का तरीका है, इसको हम लॉन्ग रेंज ऑर्डर कहते हैं। तो अब क्या होता है कि आप चाहे इस तरह के एटमों को देखें, चाहे वो इस तरह से टॉप डाउन हो, चाहे लेफ़्ट टू राइट हो, चाहे राइट टू लेफ़्ट हो, चाहे बॉटम टू अप हो, किसी भी तरह से आप इस अरेंजमेंट को देखोगे तो आपको एक सिस्टम दिखाई पड़ेगा, एक नियम का पालन होता हुआ दिखाई पड़ता है।
जब आप क्रिस्टल की इन सारी गुणों को देखते हैं तो आप पाते हो कि उनका एक डेफिनेट मेल्टिंग पॉइंट होता है। मतलब आप डिफाइन कर सकते हो कि भाई ये सॉलिड मटेरियल जो क्रिस्टल है ये 600 डिग्री सेंटीग्रेड पे मेल्ट कर जाएगा, सॉलिड से लिक्विड में बदल जाएगा, यानी उसके अंदर जो एटम है उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी, उसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम बढ़ जाएगी। So there is always exist a sharp transition from solid to liquid state, यानी फेज ट्रांजिशन। इसको फर्स्ट ऑर्डर का फेज ट्रांजिशन कहते हैं, जहां एक बिल्कुल शार्प तरीके से खास पॉइंट पहुंचते ही टेम्परेचर का वहां पर ट्रांजिशन हो जाता है सॉलिड से लिक्विड में। दूसरी कैटेगरी है एमॉर्फस मटेरियल्स की। एमॉर्फस मटेरियल सॉलिड होते हैं, मतलब एटमों का अरेंजमेंट वहाँ पर भी होता है, लेकिन ये जो अरेंजमेंट होता है रेगुलर नहीं होता। तो वहाँ पर आपके जो क्रिस्टल्स होते हैं, उस क्रिस्टल मतलब क्रिस्टल नहीं कहेंगे, वो जो सॉलिड है उसके अंदर एटम कुछ हिस्से में खास तरीके से अरेंज है, फिर अगले हिस्से में इनका अरेंजमेंट कुछ और हो जाता है, फिर कहीं इनका अरेंजमेंट कुछ और होता है, कहीं इनका अरेंजमेंट कुछ और होता है। मतलब होते तो हैं सॉलिड, उनके बीच में काइनेटिक एनर्जी मिनिमम होती है, लेकिन जिस तरह से हम यहाँ पर दाएं बाएं ऊपर नीचे हर तरफ एक, एक लॉ देख रहे थे अरेंजमेंट का, वैसा अरेंजमेंट नहीं होता। तो atom molecules ion arrangement, but the ordering of these constituent particle is not regular as in crystal. Crystal की तरह से एक नियमित रूप से नहीं होते हैं। तो हम कह सकते हैं इनकी जो ऑर्डरिंग होती है वो शॉर्ट रेंज की होती है, बहुत ही लिमिटेड हिस्से में ही होती है, उसके अलावा नहीं होती। तो अब इसको ऐसे कह सकते हैं कि मतलब चूँकि ऑर्डरिंग का ना होना तो लिक्विड की प्रॉपर्टी है, जहाँ सब दाएं बाएं अस्त व्यस्त रूप से है, लेकिन यह है सॉलिड। तो कुछ लोग इसको कहते हैं कि ये जो एमॉर्फस मटेरियल है ये सुपर कूल्ड लिक्विड है। सुपर कूल्ड इसलिए वो ठोस है, लिक्विड क्योंकि उनमें डिसऑर्डरिंग है। तो जो ग्लास होते हैं उनको हम इस तरह की कैटेगरी में रखते हैं। तो where molecules are arrange in random manner similar to liquid. तो ये ऐसे सॉलिड हैं जो कि है सॉलिड, लेकिन वो लिक्विड की तरह उनके अंदर अव्यवस्था फैली होती है। इनमें एक कोई खास एक डिफाइंड मेल्टिंग पॉइंट नहीं होता है, वो कंडीशंस पर डिपेंड करता है। जब हम क्रिस्टल की स्टडी करते हैं तो हम उनके वेरिएशन, उनके प्रकार, उनके स्ट्रक्चर की, उनकी ज्योमेट्री की, उनकी फिजिकल प्रॉपर्टी, इन सब की स्टडी करते हैं और इस तरह की स्टडी को हम क्रिस्टलोग्राफी कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये आपके पास एक, एक रॉक सॉल्ट है, एक ज़मीन से निकला हुआ क्रिस्टल है और आप देख रहे हो कि कुछ बड़े खूबसूरत कलर इसमें दिख रहे हैं और इसके किनारे जो हैं, अगर आप इसको थोड़ा सा देखें, इसमें बड़े ही शार्प तरीके से किनारे बने हुए हैं। तो ऐसा नहीं कोई इसको काट छाट रहा है, ये खुद ही इस तरह से इनका स्ट्रक्चर होता है कि इनकी जो एजेस होती हैं बहुत ही शार्प होती हैं, फ्लैटनेस होता है यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर ये जो डायग्राम बना है, यहाँ पर हम कुछ तरीके बता रहे हैं। जैसे आप क्यूबिक देख रहे हो, टेट्रागोनल देख रहे हो, ऑर्थोरोम्बिक देख रहे हो, मोनोक्लिनिक देख रहे हो, हेक्सागोनल है, रोम्बोहेड्रल है, ट्राइक्लिनिक है, ये सब प्रकार हैं। इनको सात फैमिली कहते हैं। क्रिस्टल्स की सात फैमिली होती हैं। तो दुनिया भर के जितने भी क्रिस्टल हैं उनका अगर हम बेसिक स्ट्रक्चर देखेंगे तो इन्हीं सात फैमिली में से ही किसी एक का उसका स्ट्रक्चर मिलता है। तो ये सात तरह के हैं, जैसे प्रजातियां आप कह सकते हो, बायोलॉजी में आप पढ़ते हो तो सात प्रजातियों, सात प्रजातियां हैं ये, अ, क्रिस्टल्स की, इनको Bravais crystal structure, crystal system कहते हैं। अब हम पढ़ते हैं यूनिट सेल के बारे में। देखो बच्चों, जैसे अगर आप देखो कोई दीवार जब बनती है तो उसका सबसे बेसिक यूनिट सेल क्या होता है, ईंटें होती हैं। उन्हीं ईंटों को दाएं बाएं ऊपर नीचे इधर उधर रख करके हम दीवार और दीवार के स्ट्रक्चर, पूरा कमरा और सब बिल्डिंगें बनाते हैं। तो जैसे वो बेसिक यूनिट सेल, तो यूनिट सेल क्या होता है? यूनिट सेल वो स्मॉलेस्ट थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री होती है that can generate the complete crystal by repeating its own dimension in different direction is called the unit cell. तो यूनिट सेल एक ऐसा थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर है जिसको रिपीट करके, मतलब उसी स्ट्रक्चर को बार बार रिपीट करिए। जैसे दीवार है, दीवार में ईंटें, उन्हीं ईंटों को हम एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक लगाते हुए परत दर परत पूरी दीवार को खड़ा कर देते हैं। तो वैसा ही रिपीटिंग इट्स ओन डायमेंशंस, अपने ही आप को जब ये यूनिट सेल रिपीट करता है तो पूरा क्रिस्टल स्ट्रक्चर हमारे पास खड़ा हो जाता है। A three dimensional unit cell is defined by six parameter. किसी थ्री डायमेंशनल यूनिट सेल को हम छः पैरामीटरों से डिफाइन कर सकते हैं। जैसे आप देखें, ये एक क्यूबिक यूनिट सेल है हमारे पास, यहाँ पर आप देख रहे हो, इसमें ये एक्स एक्सिस है, आप ये देख पा रहे हो, ये एक्स एक्सिस है। तो एक्स एक्सिस की तरफ हम वेक्टर ए डिफाइन करते हैं, वाई एक्सिस है इसकी तरफ वेक्टर बी डिफाइन करते हैं, जेड एक्सिस है इसकी तरफ वेक्टर सी डिफाइन करते हैं। तो ये तीन एक्सिस हैं, तीन वेक्टर्स हैं, ए बी सी क्रिस्टल के तीन वेक्टर्स हैं। उसके बाद ए के सामने जो दो सरफेस है उनके बीच का एंगल अल्फा है, बी के सामने दो सरफेस, दो लाइन है उनके बीच का एंगल बीटा है, और सी के सामने जो ये एंगल है इसको हम गामा कहते हैं। तो तीन हो गए एंगल और तीन हो गए आपके वेक्टर। तो इस तरह से छः पैरामीटर हो गए। तो थ्री एजेस वाले यानी वेक्टर ए बी सी और थ्री एंगल्स जो एजेस के बीच में है अल्फा बीटा गामा है, तो छः पैरामीटर हैं। अब देखो, the vector, vector A B C are called lattice vector, इनको हम लैटिस वेक्टर कहते हैं। These lattice vectors are, are from crystallographic axis. तो एक्स वाई जेड जो है वो क्रिस्टल की एक्सिस है, तो क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस है। By these lattice vectors the translational vector may be defined and hence also called fundamental translational vector. अब थोड़ा सा और आप जब इसकी मैथमेटिक्स को पढ़ते हो तो हम इस तरह से एक ट्रांसलेटरी वेक्टर डिफाइन करते हैं। इसमें हम vector A some number plus vector B some number plus vector C some number, इस तरह से कुछ नंबर के थ्रू एक वेक्टर डिफाइन करते हैं, इसको ट्रांसलेटरी वेक्टर कहते हैं। तो चूँकि उसमें इन तरह के इन ए बी सी का इस्तेमाल होता है इसलिए इसको फंडामेंटल ट्रांसलेटरी वेक्टर भी कहते हैं। अब एक कंसेप्ट समझ लेते हैं, concept of lattice and basis, ये टर्मिनोलॉजी है। देखो, जैसे आप कोई घर बनाना चाहते हो तो सबसे पहले उसका एक नक्शा बनाओगे, एक कागज़ पे उसके ब्लूप्रिंट बनाओगे, ठीक है। फिर उसी ब्लूप्रिंट को आप मिस्त्रियों को, जो कारीगर है उनको बताओगे तो वो उसी हिसाब से दीवारें खड़ी करेंगे और पूरा स्ट्रक्चर खड़ा हो जाएगा। तो ऐसे ही लैटिस का क्या मतलब है? लैटिस मतलब आप सोच लो कि आपने किसी स्पेस पर कुछ लोकेशन डिफाइन कर ली, ये कुछ ब्लैक डॉट बना लिए तो ये लोकेशन है। इन लोकेशन का फ़ायदा क्या है? आप कहोगे कि हमें, हमने एक ऑरेंज कलर का कोई या कोई पर्पल कलर का कोई एटम लिया, मान लो एटम सोडियम कुछ भी है, गोल्ड का एटम है, और इन एटमों को हम इन्हीं ब्लैक डॉट पे रखेंगे। तो जैसे ही आप इस गोल्ड के एटम को इन ब्लैक डॉट पे रखोगे तो आपके पास गोल्ड का एक स्ट्रक्चर दिखना शुरू हो जाएगा। तो समझ लो ये ऐसा है कि ये दीवालें हैं, जैसे आपने कोई बिल्डिंग बनानी है उसकी दीवालें नक्शे बना दिए आपने कागज़ पर, ठीक है। उसके बाद फिर आपने कहा ईंटों को हम इसी हिसाब से रखेंगे और यहीं पे दीवारें खड़ी करेंगे और फिर इस तरह से हम पूरा नक्शा बना देंगे, अपने घर का जो भी स्ट्रक्चर है बना देंगे। तो लैटिस के साथ जब बेसिस मिल जाता है तो हमारा क्रिस्टल स्ट्रक्चर हमें दिखाई पड़ता है। तो जो ब्लूप्रिंट बना रहा है उसको हम लैटिस कह रहे हैं और जो हम रिपीट कर रहे हैं फिजिकल क्वांटिटी उसको बेसिस कहते हैं। तो लैटिस एक तरह से मतलब हाइपोथेटिकल पॉइंट होते हैं, काल्पनिक रूप से आप उसको कहीं कागज़ पर उकेर सकते हो या आप हाइपोथेटिकली सोचो कि यहाँ पर इस तरह से पॉइंटों का एक समूह है जहाँ एटम रखे जाएंगे तो हमारा असल में क्रिस्टल बनता हुआ दिखाई पड़ेगा। Okay, to explain the concept of periodicity in crystal clearly 1848 में ब्राविस ने इस कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस किया था, जिसको कि हम स्पेस लैटिस कॉन्सेप्ट कहते हैं। To explain the pattern of crystal some imaginary points are considered, जिसको कि हम लैटिस पॉइंट कहते हैं, कुछ इमेजिनरी पॉइंट हम मानते हैं। So a crystal is constructed whenever a group of atom or molecules are attached to these lattice point. जब भी उन इमेजिनरी पॉइंट्स पर मैथमेटिकल जो कंसेप्ट हमारे हैं उन पे हम जब एटमों को रखते हैं या जो भी हम मॉलिक्यूल को रिपीट करके उसी को हम बेसिस कहते हैं। These atom molecules are called basis. तो basis are identical in composition which is repeated periodically in space to create the crystal structure. बार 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 इन पॉइंट के हिसाब से हम इस एटम को रिपीट करेंगे और इस तरह से हमारे पास पूरा क्रिस्टल स्ट्रक्चर आ जाएगा। समझने के लिहाज से हम टू टू डायमेंशन में भी लैटिस प्लेन दिखा सकते हैं। तो मान लो ये जो हमने सर्किल दिखाए हैं, ये सारे सर्किल जो है हमारे लैटिस पॉइंट हैं। ये एटम नहीं, हमने कुछ पॉइंट को बड़ा करके दिखा दिया है। अब आपने यूनिट सेल बनाया तो आपने क्या किया, चार लैटिस पॉइंट को इस तरह से आपस में जोड़ दिया, एक स्क्वायर बना। लेकिन खास बात देखो, लैटिस पॉइंट का केवल वन फोर्थ हिस्सा ही इस यूनिट सेल के अंदर आ रहा है। इस स्क्वायर को हम यूनिट सेल क्यों कहते हैं? क्योंकि ऐसे ही अगर हम स्क्वायर बनाना शुरू कर दें तो हमारे जितने भी लैटिस पॉइंट हमने बनाए हैं ये सारे लैटिस पॉइंट कवर हो जाएंगे और इस तरह से पूरा लैटिस स्पेस हमारा यूनिट पॉइंट से घिर जाएगा। ये बिल्कुल वैसा ऐसे आपके पास कमरे में फ़र्श है, आप उस पर टाइल्स लगाना चाहते हो तो आपने एक स्क्वायर शेप की टाइल्स ली, उसके बगल में एक और स्क्वायर रखा, उसके नीचे रखा, उसके ऊपर रखा, तो हर तरफ जब आपने टाइल्सों को सजा दिया तो पूरा फर्श कमरे का आपका टाइल्सों से घिर गया।
जैसे आपने देखा होगा खड़ंजे बिछते हैं, इंटरलॉक सीमेंट सीमेंटेड ब्रिक होती हैं। तो अगर आपके पास एक ब्रिक इस तरह से है, इस तरह से एक ब्रिक है, उसके बगल में फिर हमने एक और ब्रिक इस तरह से लगा दी और फिर उसके बगल में एक और ब्रिक इस तरह से लगा दी, तो सारी ब्रिक एक दूसरे से इंटरलॉक हो जाती है और पूरा जो खड़ंजा होता है वो हमारा सीमेंटेड टाइल से बिछता हुआ चला जाता है। तो आपने लिखा है कि lattice point is shared by unit cell in two, lattice point is shared by unit cell in two dimension. Two dimension में आप देख रहे हो कि जो यूनिट सेल है उसके कॉर्नर में लैटिस पॉइंट शेयर हो रहा है। हर कॉर्नर पर 25% कंट्रीब्यूशन दिख रहा है लैटिस पॉइंट का। वन फोर्थ है ना, इस पूरा सर्किल का केवल वन फोर्थ हिस्सा ही है जो इस यूनिट सेल के अंदर है, इतना नीला कर रहे हैं। तो 25%, वन फोर्थ मतलब 25% यहाँ पर घिर रहा है। So each unit cell है total contribution of one lattice point. कैसे? इस कोने से वन बाई फोर्थ, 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 तो चार कोनों में हर कोने से वन बाई फोर्थ कंट्रीब्यूशन आया, तो इस स्क्वायर यूनिट सेल में टोटल कंट्रीब्यूशन कितना आ गया, वन का। तो इस तरह की यूनिट सेल जिसमें total contribution of lattice point one होता है, इनको हम प्राइमेटिव सेल कहते हैं। अच्छा, यही मामला अगर हम थ्री डायमेंशन में करें तो थ्री डायमेंशन करने का मतलब आपको स्क्वायर नहीं बनाना है, आपको स्क्वायर से घिरा हुआ एक स्ट्रक्चर बनाना है। तो आपको मालूम होना चाहिए कि जब हम जब हम छः स्क्वायर एक के बगल एक इस तरह से रख देते हैं तो हमारे पास क्यूब बन जाता है। तो हमने क्यूब बनाया, क्यूब के आठ कोने होंगे, देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ कोने होंगे। आठ कोनों पर आपने आठ एटम रख दिए, आठ कोनों पर आठ एटम रख दिए। अब ये जो आठ एटम है, इस एटम में जैसे मान लो ये हमारा एटम है, इसमें इस हिस्से में अगर आप देखोगे तो इसका टोटल कंट्रीब्यूशन इतना ही आएगा, ये हिस्सा और ये हिस्सा इसका एक बटा आठ है। तो हर कोने में लैटिस पॉइंट का एक बटा आठ हिस्सा आ रहा है। टू डायमेंशन में क्या होता है, हर कोने में एक बटा चार हिस्सा होता है, लेकिन थ्री डायमेंशन में हर कोने में एक बटा आठ हिस्सा होता है। तो आठ कोने हैं, एक बटा आठ हिस्सा सब में है, तो इसका मतलब टोटल कंट्रीब्यूशन वन हो जाएगा। और हमने पढ़ा है किसी भी यूनिट सेल में अगर टोटल कंट्रीब्यूशन वन होता है तो उसको प्राइमेटिव सेल कहते हैं। तो यहाँ पे लिखा है कि in three D a lattice point is shared by eight unit, eight एक लैटिस पॉइंट में आठ यूनिट सेल कंट्रीब्यूशन होता है। So in cubic structure eight lattice points are placed at eight corners of the unit cell with a contribution of one by eight. हर तरफ से कंट्रीब्यूशन एक बटा एट होता है। So for cubic structure total contribution of lattice point is eight into one by eight that is one. तो हमारे पास टोटल कंट्रीब्यूशन एक हो जाता है। अच्छा, जो चॉइस ऑफ यूनिट सेल है वो यूनिक नहीं होती। भाई हमने क्यूब माना, किसी ने क्यूबॉइड कह दिया, किसी ने थोड़ा सा टिल्टेड स्क्वायर ले लिया, तो यूनिट सेल की चॉइस हमेशा यूनिक नहीं होती, उसको कोई भी किसी तरह का मान सकता है। तो इस प्रॉब्लम से बचने के लिए विग्नर ने, प्रोफेसर विग्नर ने एक कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया था अलॉन्ग विद द सीड्स, जिसको हम विग्नर सीड यूनिट सेल कहते हैं। ये एक प्राइमेटिव सेल होता है और इसको बनाने का तरीका क्या है जरा समझ लीजिए। सबसे पहले select a reference lattice point and draw connecting line. तो मान लीजिए हमने कोई रेफरेंस पॉइंट सिलेक्ट कर लिया और उस रेफरेंस पॉइंट से क्या किया हमने, जो हमारे बगल के पड़ोसी हैं, जो पड़ोसी लैटिस पॉइंट है, उन तक हमने एक क्या बना दिया, एक तरह से आप कह सकते हो कि हमने इनका कनेक्टिंग लाइन जोड़ दिया। तो यही पड़ोसी है तो अगले सीरीज का हो गया। उसके बाद क्या है, draw bisector of these lines planes, the smallest area of volume enclosed is the Wigner Seitz primitive cell. फिर आप क्या करो, जो आपने कनेक्टिंग लाइन बनाई है इनका बाइसेक्टर ड्रॉ कर दो। तो इसका बाइसेक्टर ये हो गया, इसका बाइसेक्टर ये हो गया, इसका बाइसेक्टर ये हो गया, ठीक है, इसका बाइसेक्टर ये हो गया, इसका बाइसेक्टर ये हो गया, इसका बाइसेक्टर ये हो गया। तो अब आपने जब बाइसेक्टर ड्रॉ किया तो आपके पास यहाँ पर क्या दिखा, तो आपके पास ये पूरा एरिया है जो घिरा हुआ दिख रहा है। देखो ये पूरा एरिया घिरा हुआ दिख रहा है। तो वही लिखा है, वही आपने लिखा है कि draw the bisector to these line plane, the smallest area और volume enclosed is the Wigner Seitz primitive cell. ये हमारा विग्नर सीज प्राइमेटिव सेल हो जाएगा। और आप देखो इसके कॉर्नर्स पर तो लैटिस पॉइंट नहीं है, लेकिन सेंटर पर एक लैटिस पॉइंट है, यानी total contribution of lattice point इस विग्नर सीड सेल में वन है और इसकी परिभाषा के हिसाब से ये हमारा एक प्राइमेटिव सेल बन जाएगा। अब देखें इसी तरीके से अगर थ्री डायमेंशन में आप बाइसेक्टर ड्रॉ करो और उसका हाफ करके जो वॉल्यूम आए उसको घेरो, तो इस तरह का हमारा विग्नर सीड सेल मिलेगा। ये जो डायग्राम आप देख रहे हो ये थ्री डायमेंशन में विग्नर सीड सेल का है। तरीका वही है, एक रेफरेंस पॉइंट चुनो, अगल बगल के पड़ोस से कनेक्टिंग लाइन जोड़ो, उनका बाइसेक्टर बनाओ, उन बाइसेक्टर से जो प्लेन जो घिरा हुआ एरिया होगा, वॉल्यूम होगा, वो हमारा विग्नर सीड सेल होगा। अब हम पढ़ते हैं जो हमारे चौदह सात तरह के जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर ब्राविस लैटिस हम लोग ने पहले देखे थे, उनमें भी अगर हम और बाइफिकेशन करते हैं तो तीन प्रकार हमें मिलते हैं, simple cubic, body centre cubic, face centre cubic. आप देखो क्यूबिक है, ये भी क्यूबिक है, सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर है, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक स्ट्रक्चर है और ये है फेस सेंटर्ड क्यूबिक स्ट्रक्चर। तीन स्ट्रक्चर हैं। सिंपल क्यूबिक में कॉर्नर पर ही केवल लैटिस पॉइंट है बस। बॉडी सेंटर्ड में एक लैटिस पॉइंट की जगह इस क्यूब के बीच में भी है। फेस सेंटर्ड में कॉर्नर्स पर भी आपके लैटिस पॉइंट हैं और बीच में नहीं है, लेकिन हर फेस पर जो छः फेस होते हैं, छः फेसों के बीच में आपके पास लैटिस पॉइंट है। तो इस तरह से ये एक फेस हो गया, फेस के सेंटर पर एक लैटिस पॉइंट है, कॉर्नर पे चार है। ऐसे टॉप पर एक फेस हो गया, उसके चार कोनों पे चार लैटिस पॉइंट है, सेंटर फेस पर एक है। ऐसे ही फ्रंट हो गया, इस पे भी फेस पर है, बॉटम हो गया, इसके भी फेस पे है। तो इसीलिए इसका नाम फेस सेंटर्ड क्यूबिक स्ट्रक्चर है। ज़रा देखिए इनके बारे में। सिंपल क्यूबिक में क्या होता है, only corners have lattice point, सिर्फ कॉर्नर के पास लैटिस पॉइंट होते हैं। Each corner lattice point contribution एक बाई वन बाई एट होता है, जैसा कि हम लोग बात कर चुके हैं। कॉर्नर के लैटिस पॉइंट केवल एक बटा आठ हिस्सा ही हिस्सेदारी के रूप में रखते हैं।
तो टोटल कंट्रीब्यूशन कितना हो गया? आठ गुणे एक बटा आठ, एक। और किसी भी यूनिट सेल में अगर total contribution of lattice point one होता है तो उसको हम प्राइमेटिव सेल कहते हैं। तो ये जो सिंपल क्यूबिक है, ये एक प्राइमेटिव सेल है, लेकिन ये बहुत ही कॉमन नहीं है। शायद पोलोनियम एक ऐसा मटेरियल होता है जिसमें नेचुरल तरीके से सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर पाया जाता है, अदरवाइज़ और कोई हमारे पास ऐसा एटम स्ट्रक्चर नहीं है जिसमें कि सिंपल क्यूबिक नेचुरल तरीके से मिलता है। इसके अंदर जो पैकिंग होती है, पैकिंग का मतलब है अगर हम इन जगहों पर आइटम रख देंगे, जैसे यहाँ हमने आइटम रख दिया तो चार आइटम नीचे हो गए, चार आइटम इधर हो गए, तो ये आठ आइटमों का एक पूरा हिसाब किताब बन जाएगा। तो उसमें देखा गया है कि बावन परसेंट वॉल्यूम जो है वो केवल एटमों ने घेर रखा है और अड़तालीस परसेंट वॉल्यूम खाली है। यानी कि इस स्ट्रक्चर को जो हम ध्यान से देखते हैं तो इसको, इसमें जब आठ एटम हम रख देंगे इस तरह से, तो हम पाएंगे कि इस पूरे के, इस पूरे वॉल्यूम का बावन परसेंट हिस्सा तो एटमों से घिरा है, लेकिन अड़तालीस परसेंट हिस्सा खाली है। ये जो खाली हिस्सा है ये एक प्रॉब्लम है, क्योंकि जब भी हम क्रिस्टल के ऊपर दबाव डालेंगे तो एटम इन अड़तालीस परसेंट खाली हिस्सों में खिसक जाएंगे, वहाँ पर मूव कर जाएंगे, जिससे इस यूनिट सेल का स्ट्रक्चर बिगड़ने के पूरे चांसेस रहते हैं। तो ये अड़तालीस परसेंट होना एक बहुत अच्छी बात नहीं है, ये ऐसे मटेरियल की जो मैकेनिकल स्ट्रेंथ है उसको कमज़ोर करता है। बॉडी सेंटर में क्या होता है? बॉडी सेंटर में सेंटर ऑफ क्यूबिक सेल के एक लैटिस पॉइंट होता है और कॉर्नर्स पर भी लैटिस पॉइंट होते हैं। तो total contribution of lattice point कितना हो गया? आठ कोनों पर आठ एटम, सबका कंट्रीब्यूशन एक बटा आठ, और एक एटम तो पूरी तरह से क्रिस्टल के अंदर है। देखो एक एटम तो यहाँ पर लैटिस पॉइंट तो पूरी तरह से क्रिस्टल के अंदर है, तो ये तो पूरा इसी के लिए एक गिना जाएगा। तो आठ कोनों पर आठ, एक बटा आठ, तो यहाँ से आया वन और एक one, one plus one two. तो इस तरह के क्यूबिक यूनिट सेल के अंदर टोटल लैटिस पॉइंट कंट्रीब्यूशन टू हो गया और ये प्राइमेटिव सेल की परिभाषा से बाहर है। इसीलिए हम सिंपल तरीके से बॉडी सेंटर क्यूबिक स्ट्रक्चर को प्राइमेटिव सेल नहीं कहेंगे। अब चूंकि सेंटर पे एक एटम बनने की गुंजाइश यहाँ हो जाती है तो उसकी वजह से कुछ जगह घिर जाएगी, तो इसका जो एपीएफ है, एपीएफ मतलब वो वो हिस्सा जो पैक्ड है, एटॉमिक पैकिंग फैक्टर जिसको आप कहते हो, तो इसका जो एपीएफ है वो 68 परसेंट होता है, मतलब पूरे वॉल्यूम का अड़सठ परसेंट हिस्सा एटमों ने घेर रखा है और बत्तीस परसेंट हिस्सा अभी भी खाली है। ठीक है, कुछ तो मजबूती आई, पहले तो अड़तालीस परसेंट हिस्सा खाली था, अब बत्तीस परसेंट हिस्सा खाली है। ये बिल्कुल ऐसा, इसको ऐसा मत, जैसे आप कभी नमक लेके आओ और किसी जार में नमक भरो, आप नमक भरते जा रहे हो, आप देखोगे कि जार पूरा भर गए, भर गया और नमक के पैकेट में नमक बा, बाकी रह गया, तो आपको लगेगा जार तो भरा हुआ है, अब इसमें गुंजाइश नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है, जब नमक भर रहे थे तो नमक के साथ हवा के पैकेट भी उसके अंदर बन गए थे। अगर आप उस जार को थोड़ा उठा के ठोकोगे, उस पर झटका मारोगे तो देखोगे कि वो हवा निकल जाएगी और नमक की सतह थोड़ा नीचे खिसक जाएगी, तो पैकेट में बचा हुआ नमक आप इसमें वापस भर सकते हो। तो वैसा ही कुछ यहाँ पर है, खाली जगहें जो बची रहती हैं वो प्रॉब्लम वाली जगह है। झटका मारोगे तो हो सकता है वो खाली जगहों पे वो आइटम खिसक के यूनिट सेल को डिस्टॉर्ट कर दें। तो इसीलिए यहाँ पर वॉइड बत्तीस परसेंट है तो ये एक अच्छी बात है कि थोड़ा इसमें मैकेनिकल स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है। फेस सेंटर्ड में क्या होता है तो फेस सेंटर्ड में क्या होता है, कॉर्नर पर यूनिट सेल के एटम होते हैं और साथ ही साथ फेस पर भी यूनिट सेल के एटम होते हैं। तो टोटल कंट्रीब्यूशन लैटिस पॉइंट कितना होता है, आठ कोनों पे आठ एटम, सबका कंट्रीब्यूशन एक बटा आठ। लेकिन जो फेस पर एटम होते हैं <coughs> छः फेस हैं और आधा एटम यहाँ पर देखोगे तो आधा आधा एटम अंदर होता है, आधा एटम बाहर होता है। मतलब अगर हम एटम देखें तो इस एटम का ऐसे होगा, आधा हिस्सा, आधा हिस्सा ये हिस्सा अंदर होगा और ये हिस्सा बाहर होगा। तो टोटल कंट्रीब्यूशन फेस वाले एटम का एक बटा दो होता है। तो वही आपने लिखा छः फेस पर आधे आधे कंट्रीब्यूशन के, तो total contribution one plus three four हो गया। तो इसमें जो है ये भी लैटिस यूनिट प्राइमेटिव सेल नहीं है, टोटल कंट्रीब्यूशन वन है, लेकिन इसका जब एपीएफ निकालते हो तो एपीएफ कितना आता है, सेवेंटी फोर परसेंट, यानी कि चौहत्तर परसेंट हिस्सा इसका भरा हुआ होता है एटमों से और छब्बीस परसेंट हिस्सा खाली होता है। तो अगर हम तीनों तरह के स्ट्रक्चर देखें तो सबसे ज़्यादा ठोस पैकिंग कहाँ हुई, ए पी एफ सबसे हाई जिसमें होगा यानी कि फेस सेंटर्ड में, और सबसे कम पैकिंग कहाँ हुई जो कि सिंपल क्यूबिक है। ये देखो इसी चीज़ को यहाँ पर दिखाया गया है, यहाँ पे दिखाया गया है कि ये फेस सेंटर्ड क्यूबिक स्ट्रक्चर है, जो फेस वाले एटम है, छः फेस पे छः एटम है और सबकी हिस्सेदारी एक बटा दो है, और जो आठ कोनों पे आठ एटम है सबकी हिस्सेदारी एक बटा आठ है। ये हो गया हमारे पास। और बॉडी सेंटर में भी आप देखो सेंटर पर आपके पास एक एटम है और कोनों पे आठ एटमों का आठ एक बटा आठ है कॉन्ट्रीब्यूशन यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेगा। अच्छा, एक चीज़ और देखें, जो क्रिस्टल में ये एटम होते हैं इनका जो सजने का तरीका होता है, तो हम ये मान सकते हैं कि वहाँ एटम जो हैं वो प्लेनों के रूप में सजे हैं, एक प्लेन फिर दूसरी प्लेन फिर तीसरी प्लेन। तो crystal is made of large parallel equidistance plane, जिसको कि हम लैटिस प्लेन कहते हैं। जैसे आप बुक समझ लो, बुक में जैसे परत दर परत पन्ने होते हैं, ऐसे ही क्रिस्टल के अंदर परत दर परत एटम के प्लेन होते हैं। एटमों का एक परत फिर दूसरी परत फिर तीसरी परत। देख लो यहाँ पर इस तरह कुछ बनाने की कोशिश की गई है। ये एटॉमिक प्लेन है, ये एटॉमिक प्लेन है। अब यहाँ पर क्या होता है, सवाल ये है कि आखिर इन प्लेनों को हम रिकग्नाइज कैसे करें, पहचाने कैसे कि कौन सा प्लेन है, कोई तिरछा है, कोई सीधा है, कोई दूसरी तरफ से अलग तरीके से दिख रहा है, तो ओरिएंटेशन हम कैसे इसको डिफाइन करें। To solve this issue Miller introduce a Miller indices या क्रिस्टल इंडिसेस। इस इशू को सॉल्व करने के लिए कि प्लेनों का नामकरण कैसे कर दिया जाए, उसके लिए मिलर ने एक तरीका खोजा जिसको कि हम मिलर इंडिसेस का मेथड कहते हैं। कैसे हम करेंगे मिलर इंडिसेस के प्रोसेस से, कैसे हम नामकरण करेंगे। जैसे मान लो एक्स वाई जेड ये हमारी क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस है और ये एक ट्रायंगुलर हमारा प्लेन है। तो ये प्लेन एक्स एक्सिस को पी पे कट कर रहा है, पी मतलब दो सेंटीमीटर एक यूनिट कोई भी कह सकते हो, पी पे कट कर रहा है, वाई एक्सिस को क्यू पे कट कर रहा है, जेड एक्सिस को आर पे कट कर रहा है। तो क्या करो, सबसे पहले find the intercept along these axis. तो जैसे एक्स एक्सिस पर पी इंटरसेप्ट है, बी वाई पे क्यू है, जेड पर आर है, तो वो पहले ढूंढ लो। फिर फिर इस इंटरसेप्ट को आप Q B multiply of lattice parameter, जो लेटिस पैरामीटर आपने ए बी सी माना था उनके टर्म में इसको लिख लो। जैसे कि फाइव जैसे मान लो आपने कह दिया पी कितना है, पी है मान लो फाइव टाइम ए है, क्यू कितना है सिक्स टाइम बी है, ऐसा कुछ आप उसको उसके मल्टीपल में लिख दो। उसके बाद उसको जो आएगा उसको डिवाइड कर दो लेटेस्ट पैरामीटर से, फिर उसके बाद उसका रेसिप्रोकल ले लो, और फिर फ्रैक्शन अगर कहीं दिख रहा हो तो फ्रैक्शन को आप एलसीएम को लेकर के मल्टीप्लाई करके उसको रिमूव कर लो। कहने से अच्छा करके देखते हैं ये तरीका, तब आपको समझ में आ जाएगा। तो देखो यहाँ पर जैसे हमारा इंटरसेप्ट यहाँ पर ओ ए है, यहाँ इंटरसेप्ट ओ बी है, यहाँ इंटरसेप्ट ओ सी है। तो आपने देखा intercept O A, O B, O C है। इनको अगर हम ए बी के टर्म में लिखना चाहें तो पी टाइम ए है, क्यू टाइम बी है, आर टाइम सी है, ठीक है। उसके बाद फिर क्या करो, आपने इसको ए से डिवाइड कर दिया, इसको बी से डिवाइड कर दिया, सी से डिवाइड कर दिया। दूसरा स्टेप यही लिखा है ना, तीसरा step divide this value by lattice parameter, तो आपने इस तरह से डिवाइड कर दिया। अब आपके पास पी क्यू आर आ गया। उसके बाद उसका रेसिप्रोकल ले लो। देखो यहाँ पर लिखा है take the reciprocal of this number, तो आपने रेसिप्रोकल ले लिया। रेसिप्रोकल लेने के बाद आपके पास आए one by P, one by Q, one by R. आप क्या करोगे, इनका एलसीएम ले लो, पी क्यू आर का एलसीएम ले लो, उसको मल्टीप्लाई कर दो, फ्रैक्शन गायब हो जाएगा। फिर हमारे पास एच के एल नंबर आ जाएंगे और ये एच के एल नंबर ही हमारे मिलर इंडिसीज हैं। अब देखो एग्जाम्पल, जैसे हमारे पास ये ब्लू कलर का, ये येलो कलर का प्लेन है, तो ये एक्स एक्सिस को वन यूनिट पे काट रहा है, तो इंटरसेप्ट कितना है वन, वाई के पैरेलल है, पैरेलल प्लेन इनफाइनाइट पे टच करते हैं तो इंटरसेप्ट कितना होगा इनफाइनाइट, जेड के पैरेलल है इंटरसेप्ट इनफाइनाइट, तो इंटरसेप्ट क्या हुआ वन, इनफाइनाइट इनफाइनाइट, उसका रेसिप्रोकल ले लो तो वन जीरो जीरो। अब यहाँ पर फ्रैक्शन तो सबका वन ही है, कोई नंबर आया नहीं, तो इसीलिए इसमें एलसीएम की जरूरत नहीं है, ये वन जीरो जीरो ही आपका इसका इस, इस प्लेन का नंबर हो गया। मिलर के हिसाब से इस प्लेन को हम वन जीरो जीरो कहेंगे। अब यहाँ पे देखो आपने ये ब्लू कलर का प्लेन लिया, ब्लू कलर के प्लेन को देखो ये एक्स एक्सिस को यहाँ कट कर रहा है और वाई एक्सिस कट कर रहा है और जेड के पैरेलल है, तो एक्स पे कट है वन, वाई पे कट है वन, जेड के पैरेलल है, पैरेलल को इनफाइनाइट पे कट करेगा, इनफाइनाइट रेसिप्रोकल लिया one by one, one by one, one by infinite, one one zero, तो इसका एच के एल यानी कि Miller indices one one zero हो जाएगी। इसी तरह से ये एक ट्रायंगुलर प्लेट है, ट्रायंगुलर प्लेट ने जो, जो प्लेन है इसने क्या किया, एक्स को भी वन पे काट कर रहा है, वाई को भी वन पे, जेड को भी वन पे, intercept one one one, reciprocal one one one, ठीक है, तो एलसीएम भी वन वन ही रहेगा, तो ये आपके पास एच के एल आ गया। इसको देखो यहाँ पर इंटरसेप्ट जो है, ये, ये जो हिस्सा है ये हाफ है, मान लो हाफ यूनिट है, तो हाफ यूनिट वाई के पैरेलल इनफाइनाइट, जेड के पैरेलल इनफाइनाइट, इसको आपने रेसिप्रोकल लिया टू जीरो जीरो, तो इसका Miller indices two zero zero हो गया। तो इस तरह से हम मिलर इंडिसीज वाली बात को यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो this is I think for enough for this particular session. Further इसके जो कुछ टॉपिक और बचे हैं एक्सरे डिफ्रैक्शन वगैरह को है, तो उसको हम लोग फिर आगे वाली पोर्शन में कवर करेंगे। Till then have a nice day and take care of yourself. Bye bye.